सभी को नमस्ते। Class 7 की Physics में जो चैप्टर लाइट हमने शुरू किया था, ये उसका सेकंड लेक्चर है। कल आपने बहुत ही हल्की हल्की चीज़ें जानी थी कि, अ, रिफ्लेक्शन को हमने समझा था मोटे तौर पे। आज हम लोग, अ, देखेंगे कि प्लेन मिरर, कल प्लेन मिरर पे भी बात की थी और आपसे कहा था कि प्लेन मिरर आपके घर में जो शीशा लगा हुआ है जिसमें आप बाल झाड़ते हैं, उसमें आप आगे पीछे होकर के देखें कि किस प्रकार आपको ये समझ में आएगा कि जब आप उस मिरर से पीछे होते जाएंगे तो आपको लगेगा कि जो इमेज बन रही है, अगर आप इमेज को ये कहें कि जैसे आपका, अ, आप ही खड़े हैं उस पार, है ना, तो जैसे जैसे आप पीछे हो रहे हैं वैसे वैसे वो इमेज भी पीछे हो रही है। मतलब जितनी दूरी पर मिरर से आप खड़े हैं उतनी दूरी पर इमेज भी बन रही है, ऐसा आपको लग रहा है। ठीक है, तो प्लेन मिरर की वहाँ बात कर ली थी। अब प्लेन मिरर में ही आप एक चीज़ देखेंगे कि अगर उसी प्लेन मिरर के आगे आप खड़े रहें, स्थिर खड़े रहें और अपने बाएं हाथ को ऊपर करें, ठीक है, तो आपको ऐसा लगेगा जैसे उस इमेज में जो है वो दाएं हाथ को ऊपर कर रहा है अपने। या आप, अ, अपने दाएं कान को पकड़ें या बाएं कान को पकड़ें, किसी भी एक तरफ की चीज़ अगर करेंगे तो आपको लगेगा कि उस तरफ जो खड़ा है वो उल्टा कर रहा है। ठीक है, कुछ इस तरह का कि अगर आप, अ, एक चीज़ और आप कर सकते हैं कि अपने प-, किसी पेपर में कुछ लिख दें और लिख करके उसको मिरर के आगे खड़े हो जाएं। ये कुछ ऐसी चीज़ है, इसका बहुत ही एक कॉमन ही एग्जाम्पल है कि अगर P लिखा हो तो P की मिरर इमेज Q बनती है। ठीक है, ये सबसे कॉमन और सबसे सटीक एग्जाम्पल है, इससे बातें समझ में आ जाती हैं। तो यही राइट और लेफ्ट एक टॉपिक आपके दिया हुआ होगा बुक में, आपने देखा होगा, उसका फंडा यही है। ठीक है ना, तो हमने इसीलिए थोड़ी सी जानकारी उस पर दे दी। मेन हमारा यहाँ पर फोकस है Spherical Mirrors पे। ठीक है, Spherical Mirror क्या है या स्फेरिकल रिफ्लेक्टिंग सरफेस, मिरर ही लिख दे रहे हैं सीधे, ठीक है, इसके लिए सबसे बढ़िया एग्जाम्पल यहाँ दिया भी हुआ है, चम्मच का देखो दिया है बुक में, हम चम्मच इसीलिए हमने अपने साथ ले भी लिया। तो दो टाइप रिफ्लेक्टिंग सरफेस, तो प्लेन मिरर भी था, वो प्लेन था, नाम भी उसका प्लेन मिरर है, है भी प्लेन। यहां पर क्या है, ये हल्का सा कर्व्ड है, है ना, घूमा हुआ है, वक्रीय है, हिंदी में कहते हैं वक्रीय, कर्व्ड को। या, अ, स्फेरिकल के लिए तो सबसे बढ़िया रहेगा गोलीय, अगर आप स्फेरिकल कहो तो वो गोलीय हुआ। ठीक, अब देखो गोलीय में भी, स्फेरिकल में भी दो टाइप होते हैं, यहाँ हम लिख दे रहे हैं, फिर चम्मच पे आते हैं। स्फेरिकल में एक होता है Concave Mirror, ठीक है, Concave Mirror, और एक होता है Convex Mirror, ठीक है, Convex Mirror. देखो केव का मतलब जानते हो कि गुफा होती है, ठीक है, कॉन्वेक्स मतलब उभरा हुआ जैसे। तो Concave देखो यहां जैसे गुफा सी बन रही है, आपके घर में भी चम्मच होगा, जिस तरफ से चम्मच, जैसे सूप पियोगे और जिस ओर सूप को भरते हो, धसा हुआ है तभी ना उसमें सूप भरा पाता है और भर के यूं पीते हो, तो ये जो धसा हुआ हिस्सा है, अंदर की ओर धसा हुआ जो हिस्सा है, यही ना गुफा की तरह लग रहा है जैसे आप किसी गुफा में प्रवेश कर रहे हो, है ना, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, Concave है ये। अगर इसी शेप का मिरर हो, ठीक है, ऐसा मिरर हो, यहां से आप जैसे यूं हो, लाइट को आप यूं रिफ्लेक्ट कराएं यहां से, तो ये क्या है, ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस कहलाएगा, लेकिन किस टाइप का, Concave कहलाएगा। तो जब यही इसी शेप का मिरर होता है तो Concave Mirror कहते हैं, ठीक। इसी को पलट दें तो ये उभरा हुआ भाग है। अगर इस तरफ से हम रिफ्लेक्शन कराएं, रिफ्लेक्टिंग सरफेस इसको बना दें, तो ये क्या है, ये मिरर हो तो Convex Mirror कहलाएगा ये, ठीक है ना। हर बार देखो जब Concave से कर रहे थे तो पीछे को ढक दे रहे हैं, रिफ्लेक्टिंग सरफेस ये हुआ, और जब कॉन्वेक्स था तो ये उभरा हुआ भाग, याद रहेगा भाई। Concave से याद रखिए कि केव है, धसा हुआ भाग है, उससे हम रिफ्लेक्शन करा रहे हैं, ठीक। हम चित्र भी बना देते हैं यहाँ, दोनों को अभी मोटे तौर पे बता दिया, अब एक एक करके दोनों पे अलग अलग चर्चाएं करते हैं, कहाँ पे कौन यूज होता है। इमेज फॉर्मेशन, इमेज के बारे में कल आपको जानकारी दी, ठीक है, उसको भी जरा चर्चा कर लेते हैं उस पर भी। सबसे पहली चीज आ जाओ Concave पे ही। तो Concave Mirror के लिए हमने क्या बताया कि इस तरह का हो और हल्का और अधिक कर्व रखेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर रहेगा, ठीक है। ये हल्का सा स्फेरिकल है, कर्व्ड है। देखो ये धसा हुआ भाग ये दिख रहा है, ये उभरा हुआ दिख रहा होगा पीछे का, पीछे वाले को पॉलिश कर दिया, ठीक। यहां से हम रिफ्लेक्शन करा रहे हैं, कहां से, चम्मच पे देख लो एक बार, इस जगह से आगे जिसमें सूप भराता है, धसा हुआ, ये भी क्या है, धसा हुआ, इस पे से रिफ्लेक्शन हम करा रहे हैं, ठीक है।
रिफ्लेक्शन हम करा रहे हैं। अब देखो इससे जो इमेज बनती है वो जो है या तो रियल बनेगी या फिर वर्चुअल बनेगी, यानी वास्तविक या आभासी बनेगी। कब वास्तविक बनेगी कब आभासी बनेगी वो भी बता देते हैं। इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है कि अगर आप कोई कैंडल को जला लें, ठीक है, कोई कैंडल अगर आप जला लें, देखो यार कैंडल वैंडल हम बना पाना जरा वो है हमारे लिए, तो ऐसा करते हैं तीर रख लेते हैं, ठीक है। मान लो ये कैंडल है, तो अगर कैंडल यहाँ पर है तो इसकी इमेज मिरर से अगर आप किसी स्क्रीन पे, कोई आपने यहाँ पीछे स्क्रीन लगा रखी है, स्क्रीन पे आप बना लेते हो, ठीक है, स्क्रीन को ऐसा करो ना, यहाँ कोई स्क्रीन है मान लो, हम्म, वो नहीं रहा, नहीं अच्छा नहीं लगेगा, स्क्रीन है पीछे, ठीक है, ऐसे स्क्रीन है मान लो, ठीक। तो अगर आपने यहाँ कैंडल जलाई हुई है, ये Concave Mirror है, लिख लो Concave Mirror है, ठीक। Concave Mirror से, इस मिरर से जो इमेज बन रही है उसको आप यहाँ स्क्रीन पे अगर देख पा रहे हो, कोई भी स्क्रीन माने कोई पर्दा हो सकता है, ठीक है, ठीक, उस पर्दे पे अगर आप इमेज को देख पा रहे हैं तो ऐसी इमेज Real Image कहलाएगी, ठीक, ठीक है ना। अगर वहीं दूसरी तरफ आप देखें, अच्छा यहां पे तो ये Real Image बनेगी, अगर आप और पास जाते जाएं, देखो यहां जब बनेगी ना, यहां जब बनेगी, पहले इसी की बात कर लो, यहां जो बनेगी वो पर्दे पे बनेगी, रियल बनेगी और उल्टी बनेगी, ठीक है, उल्टी भी बनेगी, ये बात भी है, ठीक हो गई बात। जब आप पास जाते जाएंगे तो क्या होगा, तब पर्दे पे नहीं बनेगी, तब इसी मिरर पे बनेगी और उल्टी बनेगी, तब वो वर्चुअल होगी, उसको आप पर्दे पे नहीं बना पाओगे। ऐसा आप अपने घर में करके देख सकते हैं, ठीक है। अब Concave की ही बात शुरू की है तो उसी की पहले कर लेते हैं। तो इसकी जो इमेज होगी वो रियल भी हो सकती है और या फिर वर्चुअल भी हो सकती है। रियल और वर्चुअल कुछ भी हो सकती है, ठीक। अब हमने क्या बताया कि सीधी भी हो सकती है और उल्टी भी हो सकती है, मतलब इन्वर्टेड यानी उल्टी भी हो सकती है, पलटी हुई इन्वर्टेड और इरेक्ट सीधी भी हो सकती है, ठीक। छोटी भी हो सकती है और लार्ज भी हो सकती है, मतलब ऑब्जेक्ट से छोटी भी हो सकती है और ऑब्जेक्ट से बड़ी भी हो सकती है। देखो बहुत डिटेल में तो आपको आगे की क्लासेस में पता चलेगा, ठीक है ना, उसमें और भी तमाम चीज़ें बताई जाएंगी। अच्छा, यूज़ में अगर देखो तो यूज़ में डेंटिस्ट यूज़ करते हैं, दांत वगैरह के लिए, कान के लिए, नाक के लिए, बड़ी इमेज देखने के लिए डेंटिस्ट इसका यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि इससे इमेज जो है वो बड़ी भी बन सकती, छोटी भी बन सकती। किस तरह बड़ी बनेगी, जब बड़े के लिए देखना होगा तो उस तरह वो उसको सेट कर लेंगे और आपके दांत को इनलार्ज करके देख सकेंगे। और कहाँ यूज़ होता है अभी? टॉर्च में आपके यूज़ होता है, ठीक है। अच्छा, इतना हो गया, Concave की पूरी बात हो गई लगभग, जितना आपको जानना है अभी फ़िलहाल के लिए। अब कॉन्वेक्स की कर लेते हैं, कॉन्वेक्स की भी साथ साथ लिखते हैं ताकि कंपेयर कर सकें, ठीक है। कॉन्वेक्स में देखो क्या है, ये वाला माइक का तार आ रहा है इसमें <laughs> ठीक है। कॉन्वेक्स का मतलब ये उभरा हुआ पार्ट आपका, ठीक है, इस तरफ जो है पॉलिश कर दिया और ये उभरा हुआ पार्ट जो है, ये उभरा हुआ पार्ट जो है रिफ्लेक्टिंग सरफेस है Convex Mirror के लिए। बात क्लियर है? चलो, तो यहां पर क्या था, रियल या वर्चुअल, कुछ भी हो सकता था। आप अपने घर में इसको जरूर ट्राई करिएगा। रियल और वर्चुअल के लिए वही मेन बात है कि पर्दे पर आप बना पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है, मिरर की सहायता से। यहां पर क्या है कि हमेशा वर्चुअल बनेगी, इमेज जो है वो वर्चुअल बनेगी, वर्चुअल बनेगी। यहाँ पर था कि इन्वर्टेड भी हो सक-, उल्टी भी हो सकती है या सीधी भी हो सकती है। यहाँ हमेशा इमेज सीधी बनेगी, ठीक है। यहाँ था स्मॉल भी हो सकती है और लार्ज भी हो सकती है, छोटी भी बड़ी भी। यहाँ हमेशा स्मॉल बनेगी, ठीक। यूज में इसका एक लिख लो, साइड व्यू मिरर, कार में जो है साइड व्यू मिरर की तरह इसका यूज होता है, ठीक है। आराम से एकदम आप चाहे वीडियो पॉज करके खुद मंथन कर सकते हैं, सोच सकते हैं कि Concave में क्या हो रहा है, Convex में क्या हो रहा है, ठीक। पॉज कर लीजिए, फोटो खींचना फोटो खींच लीजिए, ठीक है, ठीक। चलो अब हम लोग थोड़ी सी और चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। देखो थोड़ा सा आइडिया हम और देना चाहते हैं आपको, जो बात है रियल और वर्चुअल की ना, वो अभी दिखा देते हैं। जैसे हमने दिखाया कि Concave में, Concave Mirror में इस तरह का कुछ खेल है कि यहाँ ये धसा हुआ पार्ट है, चम्मच से बार-बार हम दिखा चुके हैं। यहाँ क्या होता है, यहाँ क्या होता है कि जो लाइट रेज आ रही होती हैं, जैसे आपका ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है, अगर लाइट रेज इस पॉइंट की ऐसे जा रही हैं, ठीक है, मिरर पे, तो होगा क्या, ये जितनी भी लाइट रेज आ रही होंगी ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये क्या होगा, इससे रिफ्लेक्ट होकर के एक किसी सेम पॉइंट पे जा मिलेंगी, ठीक है ना। ये बहुत सही नहीं बन रहा, लेकिन ये जितने भी होंगी एक फिक्स पॉइंट पे आके मिलेंगी, ठीक है। ये सब जो है रिफ्लेक्ट होकर के एक सेम पॉइंट पे मिलेंगी, सच में मिलेंगी। तो जब सच में मिल रही हैं, एक कोई पॉइंट होगा, ये विशेष पॉइंट है, आगे आपको बताया जाएगा। एक फिक्स पॉइंट जो ये होगा, इस पे जब सच में मिलेंगी तो ये Real Image बनाएंगी, तभी आप इनको पर्दे पे बना पाते हैं। वहीं दूसरी तरफ Convex Mirror में क्या हो रहा है देखो, ये कुछ इस तरह का है, काफी बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ पे पॉलिश कर दी और रिफ्लेक्टिंग सरफेस कौन सा है, उभरा हुआ पार्ट, और हम डार्क कर दे रहे हैं, ठीक है, उभरा हुआ पार्ट है। यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ जो ऑब्जेक्ट रखा है इस पे से लाइट ऐसे जाएगी और रिफ्लेक्ट जब होगी तो कुछ इस तरह होगी, लगेगा जैसे कि एक किसी फिक्स पॉइंट से आ रही है, ठीक है ना, लगेगा ऐसा, सच में ऐसा नहीं होगा, ऐसा लगेगा कि ये किसी फिक्स पॉइंट से आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या, इसमें क्या होगा, Virtual Image बनेगी। आप इसको पर्दे पे नहीं बना पाएंगे या किसी स्क्रीन पर नहीं बना पाएंगे, ठीक है ना। थोड़ा सा इस तरह के डायग्राम से आपको फील आ सके इसलिए हम बना रहे हैं, ठीक है। अब देखो, अब जरा थोड़ा सा लिख विख भी लेते हैं हमें, जो Real Image और Virtual Image की बार बार बात हो रही है उसको लिख भी लेते हैं। बार बार हमने जो बात कही है बस उसी को एक व्यवस्थित रूप में हम लिख देंगे, बस, ज़्यादा कुछ खास नहीं है ऐसा, ठीक है। ठीक है, when an image is formed, formed on a screen with the help of mirror, तो ये Real Image बनती है। वहीं वर्चुअल के लिए क्या है, Virtual Image, an image which cannot cannot be formed on a screen screen with the with with the help of mirror. ठीक है, ये तो देखो लिखावटी चीज़ें हैं कि लिखा, ये इसमें मज़ा नहीं है। मज़ा था कि हमने जो डायग्राम बना करके आपको समझाया, उस पॉइंट की जो बात बताई आपको। ठीक है, तो हमें लगता है काफ़ी चीज़ें आज आपने नई जानी, बहुत ही ज़रूरी चीज़ें और बहुत ही खूबसूरत चीज़ें जो आप अपने घर में भी देख सकते हैं। देखो आपके लेवल पे या कभी भी आप देखें, आपके लेवल में तो ये है कि आपको घर में ही बहुत कम साधनों के साथ सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। ठीक है ना। Physics की खूबसूरती यही है कि आप जब उसको देख सकें, पोथी पोथी लिख के कुछ नहीं है, जब देख पाओगे, जब चीज़ों को समझ पाओगे तब लिख पाओगे। लिख करके नहीं समझ सकते, समझ कर कर जरूर लिख सकते हो। ठीक है, तो इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी और इस लेक्चर को समाप्त करते हैं। पढ़ते रहिए, चीज़ों को रिवाइज करते रहिए, बुक को ज़रूर पढ़िए। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, कुछ नई बातें जानेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।